अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है फ्रेंड, आप कैसे हैं? आप लोग ठीक हैं? मैं भी ठीक हूँ। मैं आज आपके लिए, आज थोड़ा सा लेट हो गए हैं, तो आज मैं आपके लिए एक बड़ी मज़े की chicken roast तो सब खाते हैं, आप ये नए तरीके का chicken आप ट्राई करें और फिर मुझे इसके बारे में बताएं कि आपको कैसा लगा। तो ये नया chicken roast है, रोस्ट तो होता है लेकिन ये स्टीम वाला है, ये स्टीम वाला है। ये मैंने एक बोरे होते हैं ना, जो हमारी कम्युनिटी, एक कम्युनिटी होती है, तो वहाँ की उनकी शादी पे मैंने खाया था, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने कहा ये मैं आप लोगों को ज़रूर बनाऊंगी, मैं घर बनाती रहती हूँ, तो इंशाल्लाह आप लोगों को भी अच्छा लगेगा और इसका मुझे फीडबैक है। बड़ी जल्दी से ये बनता है। इसमें ये है, ये आलू हैं, बेबी पटैटो हैं मेरे पास थे तो मैंने वो रखे हैं। इसमें अगर आप बड़े रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं, ठीक है ना, काट के। कुछ मिर्चें हैं, ये फूल गोभी है, मोटे वाले फूल गोभी को मोटा मोटा काटना है, ठीक है। थोड़ा सा मैंने रखा है, मेरे पास 1 किलो chicken है। यहाँ पे हमारे पास 1 टेबल स्पून सुरख मिर्चें पिसी हुई, हाफ टेबल स्पून ये कुटी हुई, 1 टेबल स्पून, 1 टीस्पून ज़ीरा और 1 टीस्पून, हाफ टी स्पून काली मिर्च है, 1.5 टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून गरम मसाला। ये लहसुन अदरक है और सब्ज़ मिर्चों के साथ मैंने पीस के रखा हुआ है। थोड़ा सा टाइम की जल्दी की वजह फ्रेश लहसुन अदरक है, 2 टेबल स्पून है और 3-4 मैंने हरी मिर्चों को पीस के रख लिए। यहाँ हमारे पास 2 टेबल स्पून दही है। 1 किलो मेरे पास chicken है। chicken के पीस अगर आप मोटे करने चाहते हैं, बड़ा करना चाहते हैं तो बड़े भी कर लें। मेरे पास मौजूद थे छोटे वाले chicken कढ़ाई वाले जो होते हैं। इसमें यह है कि ज़रा जल्दी भी बन जाएगा, ठीक है ना। चलिए जी, अभी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले ये दही के अंदर सारा मसाला ये chicken के अंदर डालेंगे। ये बड़ी जल्दी बनता है, उधर थोड़ा सा मुख्तलिफ टाइप का है, ठीक है। ये जितने मसाले हैं सारे डाल देंगे इसके अंदर। अब इसके अंदर हमने इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। मैंने वैसे चाट मसाला डाला नहीं है, लेकिन आप लोग वैसे डाल लें, मैं भी डाल लेती हूँ चाट मसाला भी। इसके अंदर ना हमने 1 टीस्पून चाट मसाला भी ऐड करना है। कोई भी किसी भी ब्रांड का ले लें चाट मसाला, ठीक है। थोड़ा अच्छा होता है चटपटा सा। चलिए, हमारा हो गया chicken सारा मैरिनेट। अच्छी तरह मिक्स करें। चलिए, सिल्वर फॉइल है, ये हर एक के घर में होता है। ये वाला डायमंड वाला मैंने इस एल्यूमिनियम फॉइल इस्तेमाल किया, ठीक है। इसको हम लोगों ने इसको हमने ये थोड़ा सा आप पहले काट के रख लें ताकि यहाँ पे ये अभी हम लोगों ने क्या करना है, ये chicken को लेना है और ये आलू, ये एक आलू, एक सब्ज़ मिर्च, एक गोभी और एक chicken. अगर बड़ा पीस है तो बड़ा रख लें, मैंने तो एक रखा है, ठीक है। ये बड़ा मज़े का और बड़ा टेस्टी बनता है, ठीक है। ये सब फॉइल करें, अच्छी तरह रैप करना है, ये इस तरह। ये फिर एक और करें, आलू, सब्ज़ मिर्च, गोभी और ये chicken का पीस। ये इसको रैप करिए, इसको अच्छी तरह ना, ताकि निकलेगा। ये वैसे हो जाता है, अच्छी तरह ही होता है। ये टूटना नहीं चाहिए, इसमें तो टूट गया था थोड़ा सा, रफ भी हो जाए कोई मसला नहीं। यहाँ पे ये हो जाएगा। यहाँ पे हम लोगों ने आलू, मिर्च, ये सारा, छोटे पीस हों तो दो भी डाल दें, कोई इतना वो मसला नहीं है। थोड़ा सा मसाला भी डाल दें ये सारा। ये पता क्या होता है, फिर ज़ाया नहीं होता। जो रोस्ट अक्सर हमारे घरों में लोग उठाते हैं, ज़ाया करते नहीं, सब ज़ाया नहीं, एक एक बंदा उठाए और बस एक एक के आगे रख ले, और खूबसूरत भी लगता है। ये देखिए, ये ऐसा आप लोगों ने कभी भी नहीं देखा होगा कि कहीं बना हुआ। गोभी, इसमें आप अपनी मर्जी शलजम भी रख सकते हैं, इसके अंदर कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन मुझे जो चीज़ें ज़्यादा पसंद की जाती है वही रख रही। मेरे chicken छोटा था, मैंने थोड़ा सा पीस में डाल रही हूँ, ठीक है, ताकि ये अंदर स्टीम में ही बन जाना है, ऑयल भी नहीं लगना है। आप देखिए इसमें ये भी खदशा है कि ऑयल भी नहीं है इसके अंदर। ठीक, ये मसाला भी डाल सकते हैं। गोभी खैर है, थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल दें, कोई मसला नहीं है, ये आपके ऊपर है ना।
अगर थोड़ा सा शीट में थोड़ा सा वो मसला होता है ना, तो आप इसको डबल भी रैप कर सकते हैं, ठीक है। मेरे साथ हो गया था थोड़ा सा, तो मैंने डबल रैप कर दिया। ये देखिए, ठीक, यहाँ पे एक ये आलू वाला एक रह गया, ये मिर्च गोभी थोड़ी सही डाल देंगे, थोड़ी सी ये भी है। अब सब्जियां आप जितनी मर्जी डाल लें, कोई भी शलजम भी डाल दें, मैंने शलजम भी खाए हुए हैं कि शलजम भी डाल सकती हूँ, लेकिन ये अगर छोटा पीस है ना chicken का, तो पीस बड़ा भी रख सकती हूँ। तो मेरे लिए तो यही था कि ज़ाया ना हो। ये चलिए, मैंने जो फ्रीज़ करना है ना, बाकी अगर बच जाता है ना, जैसे जितना ज़रूरत हो तो आप स्टीम दे दें, बाकी जो बच जाता है आप इसको फ्रीज़ करें। फ्रीज़ करने के लिए आपने ना ये नहीं डालना, आलू नहीं डालने, मिर्चें डाल दें अगर है आपके पास है, मिर्च डाल दें, आलू नहीं डालना क्योंकि आलू काले हो जाते हैं। यहाँ मेरे पास थोड़ा सा chicken का ये बच गया था, मैंने कहा इसको बाकी क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया तो मैंने कहा कि इसको फ्रीज़ कर देती हूँ, ठीक है। जब फ्रीज़ करने लगे तो आलू ना डालें प्लीज़, ये क्योंकि फिर आलू काले हो जाते हैं। इसको डबल रैप कर सकते हैं। ये हमारा फ्रीज करने के लिए रखा है। चलिए, इस देचकी को गर्म रखा हुआ है, ठीक है। ये बिल्कुल लो हीट है, बिल्कुल लो हीट, ठीक है। इसको बिल्कुल हल्की हीट पे, ना कोई इसमें पानी डालना है, ना ऑयल डालना है, कुछ भी नहीं डालना, बस इसको हमने स्टीम देना है। अब ये चीज़ें जो हैं हम लोगों ने यहाँ लगा देनी है। बड़ा हो देचका तो बड़े में भी लगा दें, छोटा है तो छोटे में कर दें, ठीक है। ये हमने ये कर दिया, ठीक है। अब ये जो है हमने स्टीम देना है। ये स्टीम कितनी देर देना है? 1 से 2 घंटे हमें स्टीम चाहिए, ताकि ये अंदर ही उसके स्टीम में बनेगा, ठीक है। चले अभी हम लोग मिलते हैं जब इसको स्टीम हो जाए।
ये हमारा
स्टीम रोस्ट तैयार हो गया, फॉइल वाला, तकरीबन 1.5 घंटा से ज़्यादा हो गए। ये देखिए, ना ऑयल की ज़रूरत है, कभी चिपक भी जाएगा, लेकिन आपने ऐसे ही सर्व करना है। ये अंदर गर्म भी रहेगा और पका हुआ भी है, सबको एक एक मिल जाएगा।
ये देखें हमारा रोस्ट तैयार हो चुका है।
ये देखिए अंदर से बिल्कुल गल चुका है।
ये माशाल्लाह आप ऐसे ही सर्व करें, इसको खोल के देने की ज़रूरत नहीं है। अंदर से बहुत आलू भी गल गए, गोभी भी और chicken भी। ये बहुत मज़े का होता है और बहुत अच्छी चीज़ है ये, मतलब कि थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल है रोस्ट का। बस आप ऐसे सर्व करें, डिश में साइड पे रखें तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। इंशाल्लाह जी कल आप हमें इसका फीडबैक दें, आप बनाएं और मुझे बताएं कि आपको ये कैसी रेसिपी लगी है, और मुझे बेल आइकन पे भी क्लिक करें ताकि हम आपको और अच्छी अच्छी नई चीज़ें सेंड करें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं कल नई रेसिपी के साथ। मुझे दे इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।